Everyone, welcome back to my channel. I hope you all are doing great. तो अगेन मैं अपने हेयर को कलर करने वाली हूँ। राखी आ रही है तो सोचा अपना मेकओवर करूँ। तो आज मैं कलर जो यूज़ करने वाली हूँ वो स्ट्रीक का है 7.3 Golden Blonde. इसका प्राइस है केवल वन सिक्सटी रुपीज़। ये आपको ऑनलाइन ऑफलाइन स्टोर पे मिल जाएगा। इसमें आपको ये डेवलपर हेयर क्रीम मिलता है, साथ ही आपको ये कलर ब्रश मिलता है और इसमें आपको दो कंडीशनर के सैशे मिलते हैं और साथ ही हैंड ग्लव्स मिलते हैं। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपको कलर करते समय क्या-क्या सावधानी रखनी है। तो आप एक बात का ध्यान रखिएगा, जब भी आप कलर करें तो आप या तो ग्लास बॉल में लें, कलर को मिक्स करें, या फिर प्लास्टिक बॉल में। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। और जैसे मेरे हेयर का लेंथ ज़्यादा है तो मैं ये पूरा ही डेवलपर और पूरा ही क्रीम मिक्स करूँगी। आपको इसको 1.1 रेशो लेना है, मतलब जितना आप जितना हेयर क्रीम आपने लिया है उतना ही डेवलपर लेके और मिक्स करना है। आपको ऐसे पीछे आधे हेयर को टाई कर लेना है, बांध लेना है, उसके बाद स्मॉल स्मॉल सेक्शन में कलर करना है। आप इस बात का ध्यान रखें, जब भी आप हेयर कलर करते हैं तो आपको केवल शैम्पू से हेयर वॉश करना है, आपको कंडीशनर या फिर हेयर सीरम अप्लाई नहीं करना है। और एक बात का और ध्यान रखिएगा कि जब भी आप कलर करते हैं तो आपके हेयर में ऑयल नहीं होना चाहिए, ना ही नेचुरल ऑयल होना चाहिए। इसलिए आप जब भी कलर करें तो आप शैम्पू कर लें। तो इस तरह से आपको स्मॉल स्मॉल सेक्शन लेके और ब्रश के हेल्प से कलर को अप्लाई करना है। और आपको एक इंच छोड़ के, स्कैल्प से एक इंच छोड़ के ये कलर अप्लाई करना है, क्योंकि इसमें थर्टी वॉल्यूम है, इसके कारण आपका स्कैल्प जो है वो बर्न हो सकता है। इसलिए जब भी आप ऐसा ब्लॉन्ड कलर करें तो आपको स्कैल्प पे ये कलर अप्लाई नहीं करना है, आपको एक इंच छोड़ के ही ये कलर अप्लाई करना है। ब्रश से लगाने के बाद आपको इस तरह से अपने बालों को मसाज करना है, जिसके कारण कलर इवनली आपके हेयर पे लग जाए। और इस तरह से आपको नीचे सेक्शन में स्मॉल स्मॉल पार्टीशन निकालना है बालों का और कलर अप्लाई कर लेना है। आप ट्राई करिए कि किसी की मदद लेके ही कलर अप्लाई करें, क्योंकि मुझे वीडियो बनाना था इसलिए मैंने खुद से ही कलर अप्लाई किया है और मुझे प्रैक्टिस है इसलिए मैं खुद के ही हेयर पे कलर लगा लेती हूँ। बट अगर आप पहले कलर आपने अप्लाई नहीं किया है तो आप ट्राई करें कि किसी की मदद लेके कलर अप्लाई करें। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो फिर वो इवनली आपके हेयर पे कलर नहीं अप्लाई होगा, जिसके कारण अच्छा रिज़ल्ट नहीं मिलेगा आपको। और मैं प्रोफेशनल नहीं हूँ तो इसलिए मैं, मुझे जैसे आता है मैं कलर अप्लाई कर रही हूँ।
और बहुत लोगों को ये भी कंफ्यूजन होता है कि हमें कितने मिनट तक हेयर को रखना है और फिर वॉश करना है। अगर आपको लाइट कलर चाहिए, मतलब आपको एकदम ब्लॉन्ड कलर चाहिए तो आपको ज़्यादा देर तक रखना है, और अगर आपको थोड़ा सा डार्क कलर चाहिए, ब्लैक टोन में ही चाहिए, तो आप इसको thirty minute to forty five minute रख सकते हैं। और अगर आपको ज़्यादा लाइट कलर चाहिए तो आप वन आवर्स या डेढ़ घंटे भी इस कलर को रख सकते हैं। इट्स अप टू यू कि आपको कैसा कलर चाहिए। आपको ज़्यादा ब्लॉन्ड चाहिए तो आपको ज़्यादा देर तक बालों को इस तरह से रखना है और उसके बाद हेयर वॉश करना है। हेयर वॉश आपको केवल पानी से करना है। आप हॉट वाटर भी ले सकते हैं, बट ट्राई करें कि एकदम लुक वार्म वाटर हो और उससे ही आप हेयर वॉश करें। अगर आप ज़्यादा गर्म पानी से बाल धोएंगे तो उससे के कारण आपके जो हेयर है वो बहुत ज़्यादा फ्रीजी हो जाएंगे, ड्राई हो जाएंगे, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और नॉर्मल पानी से आपको बाल धोना है, मतलब आपको शैम्पू यूज़ नहीं करना है, आपको केवल पानी से पूरे कलर को निकालना है। उसके बाद आपको कंडीशनर लगा के एक दो मिनट रखना है, उसके बाद फिर से पानी से आपको वो कंडीशनर को भी निकाल लेना है, वॉश कर लेना है। तो आपको पहले नीचे से कलर अप्लाई करना है, उसके बाद ऊपर कलर करना है। अगर आप पहले ऊपर कलर अप्लाई करेंगे तो ऊपर का जो कलर है वो बहुत ज़्यादा लाइट हो जाएगा और नीचे का डार्क रहेगा तो वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो जब भी आप हेयर कलर अप्लाई करें तो आपको पहले नीचे से अप्लाई करना है, उसके बाद आखिरी में ऊपर कलर अप्लाई करना है। तो आप देख सकते हैं मैंने नीचे सेक्शन में ऑलमोस्ट लगा लिया है। अब मैं ऊपर सेक्शन में कलर अप्लाई कर रही हूँ। और जैसे कि मैंने बताया कि मैं स्कैल्प से एक इंच छोड़ के ही कलर अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि अगर मैं थोड़ा मतलब दो इंच ही मैंने छोड़ के कलर अप्लाई किया है, क्योंकि अगर मैं ज़्यादा क्लोज़ अप्लाई करती हूँ तो कलर बहुत ज़्यादा लाइट दिखता है और वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, इसलिए मैं दो इंच छोड़ के ही ऊपर कलर अप्लाई कर रही हूँ।
तो आप देख सकते हैं मैंने पूरे सेक्शन में कलर अप्लाई कर लिया है। अब मैं इसे 45 मिनट्स बाद नॉर्मल पानी से वॉश कर लूँगी और कंडीशनर अप्लाई करूँगी।
तो आप देख सकते हैं फाइनल रिज़ल्ट इस तरह से नीचे लाइट ब्लॉन्ड हुआ है और ऊपर थोड़ा सा डार्क ब्राउन है और ये थोड़ा सा ओमरे इफ़ेक्ट दे रहा है। मुझे इसका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा लगा है। आप भी 160 में घर पे कलर कर सकते हैं, आप भी ट्राई करें। तो मैं अपने फाइनल लुक से बहुत ज़्यादा खुश हूँ। मुझे ऐसा ही हेयर कलर चाहिए था। ये ऐसा नहीं लग रहा कि मैंने घर पे किया है, ये ऐसा लग रहा है मैंने सैलून पे हेयर कलर करवाया है। तो आई होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा है तो do like, share, comment and subscribe to my channel.